नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और घंटी को जरूर दवाईए दोस्तों धार्मिक मानित्यक अनुसार तीन देव ब्रह्मा, विष्णु और महेश के अलावा इन त्रीन देव गी कहा जाता है लेकिन इन मैंसे महेश अर्थार्थ भगवान भोलेनाद की पूजा करने से भगवान भोलेनाद जल्दी प्रशन हो जाते हैं लेकिन अगर कोई बुरे काम करता है तो ये इतने ही जल्दी उन पर गुश्णा हो जाते हैं दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे कार्य बताऊंगा जिने करने से भगवान सेव बहुत जल्द नाराज हो जाते हैं। इसलिए दोस्तों इन दो कार्यों को करने से जरूर बचें। दोस्तों सबसे पहला कारिय जो है वो बहती साधान कारिय है लेकिन उस कारिय को करने से हमें बचना चाहिए दोस्तों किसी भी व्यक्ति को बेवज़ कर्ष्ट देना या उसे किसी भी परकार का नुक्सान पहुंचाना या फिर नुक्सान पहुंचाने की कोशिस करना किसी भी कारी में बेवजब बादाय उत्पन करना एक बहुत बड़ा अपराद है अगर मन में किसी के परती कोई दुर्भावना है या आपने किसी का अहित सोचा है तो यह बहुत बड़ा पाब होता है मन में हमेशा दूसरों के परती अच्छा विचारें अच्छा सोचें यह सबसे बड़ा कारी है और दोस्तों इसको उल्टा करने से भगवान सिव बहुत जल नाराज हो जाते हैं दूसरा दोस्तों सबसे बड़ा कारी है कि जो भी व्यक्ति दूसरे के धन को किसी दूसरे व्यक्ति के धन को जबर्दस्ती या फिर नाजाईज तरीके से अपना बनाना चाहता हो तो ये दोस्तो और शम्मे अप्राद ये अर्ताद ये शमा के प्राती नहीं है ऐसा करने से भगवान शिव आपका विनास कर देते हैं अगर दोस्तों आपने इन दो आप्तों को छोड़ दिया तो भगवान शिव कोई भी आपकी आप जो इच्छा होगी वो तुरंत पूरी कर देंगे वमीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आप लोगों के लिए लावकाय सीद होगी हमारे इस वीडियो को लाइक और शेर जरू करें धन्यवाज